नमस्कार welcome you to world affairs. मैं हूं prashant dhawan. बिल्कुल ठीक पढ़ रहे हो आप लोग थंबनेल पर। यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में खुलेगी IIT. ये पहली बार है इतिहास में जब एक institute of national importance Bharat सरकार ओपन करवाएगी देश के बाहर। और हमने कंट्री भी कौन सा चूज किया है, UAE. इससे हमको ये पता लगता है कि दोनों देशों में आज के समय कितने ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रिलेशंस हो चुके हैं कि इंडिया ने UAE के कहने पर एक बार को ये भी डिसाइड कर लिया कि हमारा जो सबसे प्रीमियर, सबसे ज़्यादा बेहतरीन इंस्टीट्यूट का सिस्टम है, ये हम UAE तक भी लेके जाएंगे। और ये बाय the way UAE की रिक्वेस्ट में किया गया है। अभी रिसेंटली आपको पता होगा कि UAE और इंडिया ने साइन किया है एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट जिसका नाम है कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट। इसके अंडर प्लान ये है कि आने वाले पाँच सालों में सौ बिलियन डॉलर का ट्रेड करना है बिटवीन इंडिया एंड UAE. इस ट्रेड में UAE ने एक रिक्वेस्ट इंडिया को ये करी कि देखिए आपकी IIT से इतने प्रोमिनेंट लोग निकले हैं, इतने बड़े बिजनेसमैन निकले हैं, हम चाहते हैं कि आप अपनी IIT हमारे एमिरेट में भी ओपन करें। तो इंडिया यहाँ पर मान गया है। This is a huge development. और मैं कहूँगा कहीं ना कहीं ये IIT के ब्रांड के लिए भी अच्छा है कि finally IIT is now going global. तो डिस्कस करेंगे यहाँ पर कि UAE में IIT कहाँ पर खुलेगी, इसका क्या पोटेंशियल है, ट्रेड एग्रीमेंट जो रिसेंटली हुआ है वहाँ पर क्या क्या बातें लिखी है, बहुत कुछ आपको जानने को मिलेगा। मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे क्वेश्चन पूछूंगा। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि यूनाइटेड अरब एमिरेट्स ये एक फेडरेशन है, कितने एमिरेट्स की, यहाँ पर कितने एमिराट आपको मिलेंगे। फॉर एग्जांपल दुबई एक एमिराट है, अबू धाबी एक एमिराट है। वैसे आपको बताना है कि कितने एमिरेट्स हैं इन UAE, चार, पाँच, सात या फिर आठ। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के एंड में। तो कुछ दिन पहले मैंने आपको ये बताया था कि UAE और इंडिया एक एफटीए साइन करने वाले हैं और रिसेंट यही हुआ। 18 फरवरी 2022 को इंडिया और UAE ने साइन कर लिया है एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट। इसमें बहुत सी चीज़ें कवर की जाएंगी और मैं आपको ये बता दूं, जो ये हमारा टारगेट है ना कि 100 बिलियन डॉलर पर एनम एक साल में इतना ट्रेड होना चाहिए, ये लक्ष्य हमको अचीव करना है आने वाले पाँच सालों में। इससे काफ़ी पहले ही ये टारगेट हम अचीव कर लेंगे और आप देखेंगे इन द फ्यूचर हर साल इंडिया और UAE आराम से 120-130 बिलियन डॉलर का ट्रेड भी कर रहे होंगे। और इसका रीजन ये है कि देखिए यूनाइटेड अरब एमिरेट्स आज के समय एक ट्रेड ट्रांजिट देश बन चुका है। इसका मतलब यहाँ पर यह है कि अगर आपको मान लो कि बहुत ज़्यादा ट्रेड करना है अफ्रीका के साथ या फिर गल्फ कंट्रीज़ में और जो बहुत सारे देश हैं उनके साथ, सीरिया के साथ, टर्की के साथ, तो इसका एक बहुत ही अच्छा सोर्स ये है कि इंडियन कंपनीज सीधा अपना सामान भेजे UAE में। अब तो खैर फ्री ट्रेड एग्रीमेंट हो चुका है, तो मतलब कि टैरिफ बहुत कम लगेंगे इंडियन प्रोडक्ट्स में, तो इंडियन प्रोडक्ट्स बहुत ही कम दामों में UAE से पहुंच पाएंगे इजिप्ट, लीबिया, अल्जीरिया, इवन आगे यूरोप तक भी। तो ये एक मेजर एडवांटेज है इंडिया के लिए। इसी बहाने आप देखेंगे कि इंडिया और UAE का जो ट्रेड है ये भी लगातार इंप्रूव होता रहेगा। फिर तीसरे कंट्रीज की अगर हम बात यहाँ पर ना भी करें, सिर्फ UAE पर भी फोकस करो तो एक करोड़ की आबादी का देश है, परचेजिंग पावर UAE में बहुत हाई है। और जो रिसेंट एफटीए साइन किया है इंडिया और UAE में, इसमें आप देखेंगे स्पेशल फोकस किस पर है, ज्वेलरी पर और गोल्ड बार पे। इंडिया ने UAE को ये कहा है कि आप लोग इंडिया में गोल्ड भेज पाओगे कम रेट्स पर। तो मैं आपको ये बता दूं, आने वाले समय में इंडियन सबसे ज़्यादा जो गोल्ड है ये UAE का ही परचेज करने वाले हैं। मैं बता रहा हूँ, इंडिया में बहुत सी गोल्ड बार्स बिकेगी जहाँ पर सीधा स्टैम्प लगा होगा दुबई UAE का, क्योंकि होगा यहाँ पर क्या कि जो टैरिफ इंडिया लगाता है बाकी कंट्रीज पर गोल्ड का, उससे सिर्फ एक परसेंट कम लगाएगा UAE पर। और ये जो एक परसेंट है यही अपने आप में बहुत बड़ा डिस्काउंट है। इंडिया में जो भी ट्रेडर्स हैं ये प्रेफर करेंगे कि यूरोप से गोल्ड क्यों परचेज करना और किसी कंट्री से गोल्ड क्यों परचेज करना, सीधा UAE से गोल्ड परचेज करो, सस्ता मिलेगा और उसको इंडिया में बेचो। और याद रखिएगा, हमारे देश में हर साल आठ सौ टन गोल्ड बिक जाता है। इंडिया एक ह्यूज कंज्यूमर है गोल्ड का। तो हमने UAE को यहाँ पे एक टैरिफ कोटा भी दे दिया है दो सौ टन का। दो सौ टन से ऊपर जो गोल्ड आएगा उसमें हम ये एक परसेंट वाली छूट नहीं देंगे। तो देखिए UAE और इंडिया का जो ट्रेड है गोल्ड को लेकर और उसके अलावा ज्वेलरी को लेकर, UAE ने इसके बदले में ये कहा है कि ये लोग टैरिफ बहुत हद तक रिड्यूस कर देंगे इंडियन ज्वेलरी पर। तो जो इंडियन ज्वेलरी है ये बहुत ही जल्द आपको दिखेगी वेरियस जगह पर, in Abu Dhabi, in Dubai malls. उसके अलावा ये भी यहाँ पर डिसाइड किया गया है कि ऑलमोस्ट जो नाइन्टी परसेंट आइटम्स हैं यहाँ पर टैरिफ बिल्कुल जीरो कर दिए जाएंगे। तो मतलब कि खुल के यहाँ पर ट्रेड होगा। इससे इंडिया मान के चल रहा है कि ना सिर्फ हमने गल्फ रीजन, पूरा जो अफ्रीकन रीजन है उनके साथ भी ट्रेड रूट कर दिए हैं अनलॉक। ना ये जो ट्रेड की बात है ये अपनी जगह है। UAE ने यहाँ पर इंडिया को ये भी कहा कि देखिए हम लोग आज के समय कोशिश कर रहे हैं अपनी इकोनॉमी डाइवर्सिफाई करने की। UAE आपको पता होगा कोशिश कर रहा है कि दुनिया भर से जो best of the best institutes हैं उनके कैंपसेस ओपन करवाए अपने एमिरेट्स में। उसमें इनका एक मेन टारगेट ये था कि जिस तरीके से IIT मुंबई है, IIT दिल्ली है, IIT चेन्नई है, वैसे ही होना चाहिए एक IIT दुबई। जी हाँ, UAE की सरकार ने इंडिया को रिक्वेस्ट करी कि आप लोग दुबई में ओपन करिए एक इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी। तो इंडिया यहाँ पर मान गया है। ऑलरेडी हमारे देश में तेईस IITs हैं, चौबीस जो ओपन होगी ये होगी इंडिया के बाहर दुबई में। और वैसे मैं आपको ये बता दूं कि दुबई जानता है कि IIT से आज के समय कई फेमस सीईओ एंटरप्रेन्योर्स निकल चुके हैं। फॉर एग्जांपल सुंदर पिचाई, गूगल के सीईओ। लोग समझते हैं कि बड़ी अर्ली एज में ये इंडिया से यूएस चले गए होंगे, वहाँ पे पढ़ाई करी होगी। नहीं, he is very much educated in India. IIT से पढ़े थे ये, उसके बाद यूएस गए, गूगल ज्वाइन किया और आज के समय गूगल के सीईओ हैं। उसके अलावा कई मेजर एंटरप्रेन्योर्स हैं जो इंडियन इकोनॉमी में भी कंट्रीब्यूट कर चुके हैं। फॉर एग्जांपल नारायण मूर्ति, जो फाउंडर हैं इन्फोसिस के, जो आज के समय फास्टेस्ट ग्रोइंग IT brand है दुनिया भर में। ऑलरेडी आपको पता होगा कि टीसीएस दुनिया का सेकंड मोस्ट वैल्यूएबल ब्रांड बन चुका है IT का, और हो सकता है कि बहुत जल्द इन्फोसिस भी इसको ज्वाइन कर ले इस लिस्ट में। तो UAE को ये बात पता है कि IIT का जो एजुकेशन सिस्टम है वर्ल्ड क्लास है, इस प्रोसेस से क्रिएटिव माइंड निकलते हैं। और UAE भी ये चाहता है कि इन द फ्यूचर ये लोग सिर्फ तेल के एक्सपोर्ट पर डिपेंड ना करें, इनके देश से भी इंजीनियर्स निकले, सीईओज निकले जो दुनिया की इकोनॉमी में कंट्रीब्यूट करे और UAE की इकोनॉमी को भी ग्रो करे। मगर इंडिया के लिए यहाँ पर एक टेक्निकल प्रॉब्लम तो आएगी मेरे हिसाब से। ये प्रॉब्लम हाईलाइट करी है शशि थरूर साहब ने। इन्होंने ट्वीट करी, इन्होंने यहाँ पर यह कहा कि ठीक है, इंडिया पहली बार अपने देश के बाहर एक IIT ओपन करेगा, अच्छी बात है। मगर क्वेश्चन यहाँ पर यह आता है कि जो भारतीय स्टूडेंट्स जो क्रैक करते हैं जेईई का एग्ज़ाम, क्या ये स्टूडेंट्स IIT दुबई में पढ़ पाएंगे? और अगर ऐसा होता है तो क्या हम ये मापदंड रखेंगे कि जो UAE के बच्चे हैं उनको भी इंडियन स्टूडेंट्स की तरह IIT जेईई क्रैक करना पड़ेगा, तभी उनकी रैंक आएगी, उसी के हिसाब से उनकी एंट्री होगी इस IIT में। क्योंकि अगर ऐसा कर दिया तो इनके लिए तो बहुत मुश्किल हो जाएगी। मैं आपको वैसे ये बता दूं, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी में घुसना बहुत ही मुश्किल काम है। आपको पहले तो देना होता है जेईई मेंस का एग्जामिनेशन, फिर जेईई एडवांस एग्जामिनेशन आपको देना होता है, फिर आपको एक ऑल इंडिया रैंक मिलती है। उसके बाद एक बहुत ही रिगरस एलोकेशन ऑफ सीट के प्रोसेस के बाद फाइनली अगर आपकी किस्मत अच्छी हुई, आप बेस्ट ऑफ द बेस्ट हो, तो आपको IIT में एक सीट मिल जाएगी। और IIT का जो ये एग्जाम है ये माना जाता है one of the toughest in the world. आप कभी भी गूगल करेंगे one of the most toughest exams in the world, तो जो भी लिस्ट होगी टेन एग्जाम्स की, पंद्रह एग्जाम्स की, वहां पर IIT का नाम आपको डेफिनेटली मिलने वाला है। तो ये जो बच्चे अभी UAE में जिनका education system Indian education system से काफ़ी डिफरेंट है, ऑब्वियसली ये उस प्रेशर से नहीं गुजरते जो इंडियन बच्चे गुजरते हैं, इन पर ये एक्सपेक्टेशंस नहीं होती, इनकी तैयारी उस लेवल की होती नहीं है। तो मैं तो नहीं मानता कि ये बेचारे इंडियन स्टूडेंट्स को बीट करके एक रैंक हासिल कर लेंगे और फिर ये IIT दुबई में जा पाएंगे। अगर हम ऑल इंडिया रैंक सिस्टम से ही काम करते हैं तो इंडियन ही यहाँ पर आपको दिखेंगे IIT दुबई में भी। क्योंकि वैसे मैं आपको ये बता दूं कि अभी जो इंडिया में IIT है वहाँ पर जो फॉरेनर्स पढ़ते हैं ना, वो भी एक बार जेईई का एग्ज़ाम देते हैं ऑनलाइन, ऑनलाइन एग्जाम क्रैक करना होता है, तब उनको मिलती है सीट यहाँ पर। तो देखिए डेफिनेटली इंडिया को कुछ नया फॉर्मूला निकालना पड़ेगा UAE के बच्चों के लिए, या तो इनके लिए थोड़ा सा एग्जाम आसान करना पड़ेगा क्योंकि इंडियन लेवल ये लोग झेल नहीं पाएंगे, और अगर इनके लिए हम एग्जाम थोड़ा सा हल्का रखते हैं तो फिर क्वेश्चन ये भी रेज होगा कि क्या दुबई IIT उतनी कंपेरेटिव है जितनी इंडियन IIT है नहीं। तो ये कुछ क्वेश्चंस हैं जिन पे फोकस करना होगा। मेरे हिसाब से तो इंडिया को ये भी बात करनी चाहिए कि जो मिडिल स्कूल की एजुकेशन है UAE में, वहाँ पर भी इंडियन टीचर्स जाएं, UAE के बच्चों को पढ़ाएं, उनका लेवल इतना इंप्रूव करे कि एक बार को जेईई एग्जाम में ये भी कुछ ना कुछ रैंक हासिल कर पाए अपने दम पर। नहीं तो पॉसिबिलिटी है कि UAE in the end quota system रख ले अपने देश में कि इतनी जो परसेंटेज सीट्स हैं ये UAE के बच्चों को ही मिलेगी। बट ओवरऑल मैं कहूँगा एक बहुत ही अच्छा स्टेप है इंडिया UAE दोनों के लिए। कुछ जो यहाँ पर छोटे इश्यूज हैं एक बार ये रिजॉल्व हो जाएं तो कोई बड़ी बात नहीं है कि इन द फ्यूचर IIT दुबई के बाद IIT अबू धाबी, वेरियस और जो इनके एमिराट्स हैं वहाँ पर भी हम IIT ओपन कर सकते हैं। और इतिहास में आप अगर देखें तो ज्ञान बहुत बार इंडिया से होते हुए अरब्स के थ्रू यूरोप पहुंचा है। फॉर एग्जाम्पल जो नंबर सिस्टम आप यूज़ करते हैं काफ़ी बार, जिसको कहा जाता है अरबिक नंबर सिस्टम, जिसके बारे में आप अगर पढ़ोगे तो पता लगता है कि एक्चुअली ये पूरा नंबर सिस्टम इन्वेंट इंडियंस ने किया था।
बाद में इसको यूज करना स्टार्ट किया अरबों ने। फिर जब यूरोपियंस तक ये नंबर सिस्टम पहुंचा थ्रू अरब्स, तो यूरोपियंस ने इसका नाम रख दिया अरबिक नंबर सिस्टम। तो देखिए ज्ञान इन द पास्ट बिल्कुल काफी बार इंडिया से यहाँ पर वेस्ट एशिया में, फिर आगे दुनिया भर में फैला है और घूम फिर के फिर से हम वहाँ पे पहुंच चुके हैं जहाँ पर India Professors पढ़ाएंगे अरब्स को। ना वापस आते हैं अपने एमसीक्यू की तरफ के United Arab Emirates is a federation of dash Emirates. तो सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन सी, सेवन एमिरेट्स का फेडरेशन है UAE. और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि लाइफ में अगर आप एक बार प्रॉपरली upsc एग्जाम के लिए प्रिपेयर करना चाहते हैं तो आप परचेज कर सकते हैं unacademy के क्वालिटी कोर्सेज। सिंपली जाओ कमेंट सेक्शन में, यहाँ पे आपको मिलेगा ये लिंक, इस लिंक पे करो क्लिक और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे the course of your choice. अगर आपके पास अभी दो तीन साल का टाइम है, आप आराम से दो हज़ार चौबीस पच्चीस के आसपास एक अटेम्प्ट देना चाहते हैं तो ये upsc कॉम्बो कोर्स परचेज कर सकते हैं, जिसमें आपका प्रीलिम्स, मेंस, ऑप्शनल तीनों कवर हो जाएगा। ये सारे कोर्सेज अलग-अलग परचेज करोगे तो आपको दस बीस हज़ार रुपये एक्स्ट्रा पे करने होंगे, तो एक तो सेविंग यहाँ पे आपकी हो गई, उसके ऊपर एडिशनल आपको यहाँ पर डिस्काउंट मिलेगा अगर आप यूज़ करते हैं promo code P D ten, the prices will fall even more. So use करिए यहाँ पर code P D ten and save money. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.